नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हिंदी नोले शो में से दोस्तों आप लोगों को यादी होगा कि अभी पिछले हफते ही अमेरिका के अंदर चीन का एक जासू सी बलून पाया गया था जिसे अमेरिका की एर फोर्स ने अपने F-22 रैप्टर से मार गिराया था और मैंने तब ही आपको वीडियो बना कर बताया था कि अमेरिका शांत नहीं बैठेगा और वो चीन से हर हाल में बतला लेगा तो खैर यह बात अब सही साबित होती दिख रही है क्योंकि अमेरिका ने चीन से अपना बतला लेना शुरू कर दिया है लेकिन ये खबर बताने से पहले आपको एक बहुत बड़ी जानकार ये दे दूँ कि अब से एक हफ़ता पहले जैसे एक स्पाई बलून अमरीका में दिखा था जिसे अमरीका ने मार गिराया था ठीक ऐसा ही एक गुबारा अब से कुछ घंटे पहले कनाडा के उपर घूमता पाया गया था जिसे कनाडा के प का कारण ये है कि दोनों देशों के बीच में एक बहुत बड़ा डिफेंस पैक्ट है जिसके तहट अगर किसी एक पर भी कोई खत्रा आता है तो दोनों मिलकर उसके खिलाफ लड़ते हैं इसलिए इस चीनी जासूसी गुबारे के खिलाफ दोनों ने जोइंट कारवाई करी है हाला कि अमरीका का F-22 रैप्टर ही चीन के जासूसी बलून के खिलाफ क्यों इस्तमाल हो रहा है इस पर मैं अलग से एक वीडियो बनाने वाला हूँ लेकिन अब बात करते हैं अमरीका के बदले की तो देखिए ये बात तो सभी लोग जानते थे कि जिस दिन अमरीका के अंदर चीनी जासूसी बलून की बात सामने आई थी ये बात तैह हो गई थी कि अमरीका इसका बदला हर हाल में लेगा और अमरीका जब भी किसी से बदला लेता है तो वो दो तरीके इस्तमाल करता है सबसे पहले वो उस देश को फाइनेंशली हिट करता है उसके बाद वो उस पर सेने कारवाई करता है और अमरीका ने अब भी ऐसा ही कर दिखाया है जी हाँ अमरीका ने पहले स्टेज की कारवाई शुरू कर दी है सबसे पहले अमरीका ने चीन की कुछ बड़ी टेकलोजी कमपनी के अधिकारियों पर और उन कमपनीयों पर बड़े परतिमन लग को भी टार्गेट किया है इतना ही नहीं अब सेन्ने कारवाई की भी बात हो रही है अमरीका के जंगी बेडे चीन के आसपास दक्षनी चीन सागर में अक्टिव हो गए हैं बताया जा रहा है कि अमरीका कुछ ना कुछ मिलिटरी एक्षन अब चीन के खिलाफ ले सकता है तो क्या कर सकता है यहाँ पर अमरीका के पास क्या उप्षन है तो सबसे बड़ा उप्षन मेरे इसाब से यह है कि आने वाले कुछ समय के अंदर अमरीका अपने F-22 रैप्टर या F-35 में से किसी एक लड़ा को विमान को चीन चीन की financial capital है शंगाई तो अमरीकी लड़ाकू विमान शंगाई के 70 किलो मेटर करीब तक पहुँच गए थे जी हाँ जहाँ पर अमरीकी लड़ाकू विमान थे वहां से संगाई की दूरी मातर 70 किलो मेटर रह गई थी इतना जादा करीब अमरीका ओल लेडी जा चुका है औ और अगर कलकू अमरीका चीन के अंदर भी घुच जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी क्योंकि अमरीका के पास F-22 Raptor मुझूद है जो इस काम को बड़ी आसानी से कर देगा अलाकि इस मामले पर मैं आपको लगतार अपडेट दे रहा हूं जैसे इस पर कोई बड़ी ख खबर आएगे मैं तुरंत आपको सुचित करूंगा थैंक यू वेर मच फर वाचिंग वीडियो